Good morning. Today is 28th of July 2017 and we are going to discuss the articles of The Hindu. सबसे पहले देख लेते हैं कौन-कौन से आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला आर्टिकल यहाँ पे बिहार की राजनीति से संबंधित है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं, इसे हम नहीं डिस्कस करेंगे। दूसरा आर्टिकल फिर से राजनीति से संबंधित है, लेकिन हमारी राजनीति नहीं, यूएस की राजनीति से संबंधित है। यूएस में क्या चल रहा है अभी? ट्रंप पे आरोप लगे थे इलेक्शंस के दौरान में कि उन्होंने रशिया की मदद ली इलेक्शन जीतने के लिए, और जो भी पर्सन इसके खिलाफ में आवाज उठाता इसको सस्पेंड कर देते हैं ट्रंप। जैसे एफबीआई के जो डायरेक्टर थे जेम्स कोमी, उसको हटा दिया था पद से ट्रंप ने, क्योंकि वो उस जांच को आगे ले जा रहे थे, वो साबित करने ही वाले थे कि ट्रंप ने मदद ली थी रशिया की। उसके बाद में अटॉर्नी जनरल थे यूएस के जो थे, उन्होंने भी रेस्क्यू कर लिया अपने आप को। वो कह रहे थे कि मैं यूएस की गवर्नमेंट का बचाव नहीं करूंगा इस इशू पे। ट्रंप ने उनको भी क्रिटिसाइज किया और कहा कि जो अटॉर्नी जनरल है वो हिलेरी क्लिंटन के साथ हैं। तो कहने का मतलब यह कि इस तरह के इशू जो हैं अमेरिका में चल रहे हैं, हमारे लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं, इसे हम नहीं डिस्कस करेंगे। यहाँ पे बीच में जो बड़ा आर्टिकल है ये भी राजनीति से संबंधित है, ये पाकिस्तान की राजनीति से संबंधित है। बस थोड़ा सा आपको बता देता हूं क्या कुछ चल रहा है पाकिस्तान के अंदर में। पनामा गेट हुआ था, आपको पता है। पनामा की एक फर्म थी मोनसेस्को, वहां पे वो फर्म्स के काफी सारे जो कागजात हैं वो पब्लिक डोमेन में आ गए थे। पता लग गया था कि कैसे काफी सारे वर्ल्ड में काफी सारे जो अमीर लोग हैं अपने पैसे को छुपा के रखते हैं, सेल कंपनीज का यूज करके रखते हैं, वो टैक्स को अवॉइड करने के लिए, अपने काले धन को छुपाने के लिए। तो पनामा गेट जो क्राइसिस हुए थे उसमें नवाज शरीफ का नाम भी सामने आया था, जो अभी पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं, कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने भी अपने पैसे को छुपाया और टैक्स को नहीं भरा। तो बाद में पाकिस्तान में काफी विरोध हुआ जब इनका नाम सामने आया और इनके इस्तीफे की मांग होने लगी। सुप्रीम कोर्ट ने एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन किया ताकि वो नवाज शरीफ पे लगे आरोपों की जांच कर सके। जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने अब नवाज शरीफ को दोषी ठहराया है कि इन्होंने इलीगल तरीके से काफी संपत्ति अपनी इकट्ठा करी है। तो इस बात पे अभी सुप्रीम कोर्ट में, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जिसने नवाज शरीफ को दोषी ठहराया है, वर्डिक्ट आएगा तब जाके नवाज शरीफ का पता लगेगा कि वास्तव में वो गद्दी पे रह सकेंगे या नहीं रह सकेंगे। लेकिन फिलहाल ये आर्टिकल कहता है कि पूरे के पूरे पाकिस्तान में नैरेटिव तैयार हो चुका है, लोग मानने लगे हैं कि नवाज शरीफ जाने ही वाले हैं, सिर्फ एक दो दिनों के मेहमान हैं। तो एक दो बातें और भी आर्टिकल कहता है कि अगर जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की रिपोर्ट को ना भी माने तो और भी काफी सारे सबूत हैं नवाज शरीफ के खिलाफ में। तो एक टर्मोइल पैदा होगा पाकिस्तान के अंदर में। पॉलिटिक्स पे बातें की जा रही हैं सारी की सारी, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं, इसे भी हम नहीं डिस्कस करेंगे। नीचे जो आर्टिकल है RCEP की नेगोशिएशंस के बारे में है, ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसे हम डिस्कस करेंगे। आज फ्राइडे है, काफी बड़ा आर्टिकल प्रकाशित हुआ है, क्या हेल्थ सर्विसेज को प्राइवेटाइज कर देना चाहिए? नीति आयोग के एक डॉक्यूमेंट को केंद्र में मान के पूरा आर्टिकल डिस्कस किया जा रहा है, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसे हम डिस्कस करेंगे। नीचे का जो आर्टिकल है ये भी इंपॉर्टेंट है, लॉ कमीशन के द्वारा DNA profiling पे एक बिल तैयार किया गया है, इसे भी हम डिटेल से डिस्कस। अगला जो आर्टिकल है RCEP यानी रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप की नेगोशिएशंस को लेके है। हैदराबाद में फिलहाल RCEP की नेगोशिएशंस चल रही हैं। तीन चार दिन पहले भी हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था RCEP की नेगोशिएशंस के बारे में। तब एक बात सामने निकल के आई थी कि एक इस प्रकार का एग्रीमेंट साइन होने वाला है RCEP में जिसमें free flow of data ensure किया जाएगा। तो राइटर उस चीज़ का विरोध कर रहे थे, राइटर कह रहे थे अभी इंडिया डिजिटली बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन नहीं है, पहले इंडिया के अंदर में डिजिटल रेवोल्यूशन लाई जाए, उसके बाद में इंडिया इस तरह का एग्रीमेंट साइन करे जिसमें फ्री फ्लो ऑफ डेटा हो, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में डेटा जा सके। सोलह कंट्रीज आते हैं RCEP में, दस एशियन के कंट्रीज हैं, बाकी जो छह कंट्रीज हैं वो हैं India, China, Australia, New Zealand, South Korea, Japan. अभी फिर से कुछ ऐसे प्रोविजंस जो अभी लीक हुए हैं, जिन पे अभी नेगोशिएशंस चल रही है RCEP के अंदर में, उन पे चर्चा की गई है। जैसे उदाहरण के तौर पे ऐसा सामने आया है, कुछ लीकेज हुई है रिपोर्ट्स की कि विचार किया जा रहा है कि investor state dispute settlement mechanism ensure किया जाएगा, बनाया जाएगा। मान लीजिए एक देश कोई दूसरे देश में इन्वेस्टमेंट करता है, कोई कंपनी इन्वेस्ट करती है एक देश से दूसरे देश में, अगर उसकी इन्वेस्टमेंट को कोई खतरा होता है तो उस इन्वेस्टमेंट पे कोई भी डिस्प्यूट होता है तो उसको डिस्प्यूट को रेजोल्यूशन के लिए एक investor state dispute settlement mechanism बनाने की सोच रहे हैं। RCEP में नेगोशिएशन चल रही है इस चीज़ की। इसके अलावा जो एक और बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रोवर्शियल चीज़ है जिस पर पूरा आर्टिकल बेस्ड है, जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है उसको भी इन्वेस्टमेंट माना जाएगा। समझ गए? जैसे मान लीजिए जापान की कोई ड्रग कंपनी है, जापान की कोई ड्रग कंपनी ने इंडिया के अंदर में इन्वेस्टमेंट करी और जो ये इन्वेस्टमेंट थी वो पेटेंट के थ्रू करी थी। यानी मान लीजिए कोई कंपनी है वो उसने दवाई बेचना स्टार्ट किया इंडिया के अंदर में और उस दवाई का पेटेंट करवा के रखा था, लेकिन अब इंडिया को लगता है कि पेटेंट का टाइम समाप्त हो चुका है, लेकिन वो कंपनी कहती है कि नहीं, पेटेंट का टाइम समाप्त नहीं हुआ है और कायदे से अभी भी हमारा पेटेंट का जो टाइम है वो चलते रहना चाहिए। तो डिस्प्यूट हो गया, यानी जापान की कंपनी का डिस्प्यूट हो गया इंडिया के साथ में। तो वो अब ये investor state dispute settlement mechanism का लाभ उठा सकते हैं, इसके पास में जा सकते हैं, ये कह सकते हैं कि इंडिया ने हमारे साथ गलत किया है, हमारा पेटेंट का टाइम अभी खत्म नहीं हुआ है, लेकिन इंडिया कह रहा है कि पेटेंट का टाइम आपका खत्म हो गया है। तो समझ गए क्या है बात। यह है कि जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है वो भी अब इन्वेस्टमेंट में काउंट होगी और ये इस बात का भारी विरोध ये कर रहे हैं। ये कह रहे हैं अभी तक तो इंडिया के अंदर में काफ़ी सारे प्रोविजंस हैं, इंडिया जेनरिक ड्रग्स की जो मैन्युफैक्चरिंग है वो इंश्योर कर लेता है और पेटेंट का जो इलीगल रूप से जो पेटेंट कंपनीज हैं वो अपने पेटेंट के पीरियड को बढ़ाते रहते हैं। इंडिया इस चीज़ का विरोध करता है। दो तीन मैकेनिज्म्स हमारे देश में आपको पता ही होगा। कंपल्सरी लाइसेंसिंग एक तो है। कंपल्सरी लाइसेंसिंग में क्या है कि मान लीजिए अगर इंडिया को लगता है कि किसी दवाई की भारी जरूरत है इंडिया के अंदर में, गरीब लोगों के पास में नहीं है, अफोर्डेबल एक्सेसिबिलिटी चाहिए उस दवाई की, तो इंडिया ऑर्डर दे सकता है जेनरिक कंपनीज को कि कंपल्सरी लाइसेंस दे सकता है कि आप ये दवाई बनाइए क्योंकि नेशनल इंटरेस्ट में इस दवाई की प्रोडक्शन की बहुत ज़्यादा जरूरत है।
दूसरा प्रोविजन जो इंडिया में होता है वो होता है एवरग्रीनिंग, जो पेटेंटिंग ये कई बार कंपनीज करती हैं उसको इंडिया रोकता है, इंडिया की जो कोर्ट्स हैं वो रोकती हैं। कई बार ये कंपनीज क्या करती हैं, जो इनकी दवाई होती है आमतौर पे 20 साल के लिए पेटेंट मिलता है, लेकिन ये क्या करते हैं अपने जो दवाई होती है उसमें थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, थोड़ा सा वैल्यू एडिशन कर देते हैं और फिर से पेटेंट के लिए अप्लाई कर देते हैं। लेकिन इंडिया इस चीज़ के सख्त खिलाफ है और इंडिया की कोर्ट्स ने पूरा साथ दिया। इंडिया की कोर्ट्स कहती है नहीं, आप थोड़ा सा वैल्यू एडिशन होने के बाद में इस प्रकार से पेटेंट अपना दोबारा से रिन्यू नहीं करवा सकते। तो ये बाद में कहते हैं कि जापान बार बार इंसिस्ट कर रहा है कि आईपी के ऊपर में कुछ ऐसा एग्रीमेंट इस तरह का साइन किया जाए। जापान थर्ड लार्जेस्ट RCEP का इन्वेस्टर है और जवाब में इंडिया और जो चाइना फिलहाल जो इमर्जिंग कंट्रीज हैं इनको विरोध करना चाहिए जापान के इस इंसिस्टेंस का। जिन प्रोविजंस पे अभी चर्चा चल रही है वो तो डब्ल्यूटीओ और ट्रिप्स से भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं। आमतौर पे इंडिया डब्ल्यूटीओ और ट्रिप्स के जो प्रोविजंस हैं उनका विरोध करती है और लिबरल उनको इंटरप्रेट करती है, जबकि अभी जिन पॉइंट्स पे अभी चर्चा चल रही है RCEP के अंदर में वो तो यहां से भी स्ट्रॉन्ग है, डब्ल्यूटीओ और ट्रिप्स से भी स्ट्रॉन्ग है। और उसके अंदर में जैसे उदाहरण के तौर पर बात करें तो कौन कौन से दूसरे प्रोविजंस हैं। डाटा एक्सक्लूसिविटी क्या होती है ये डेटा एक्सक्लूसिविटी? आमतौर पे किसी भी ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज को लाइसेंस तब मिलता है जब वो प्रॉपर ढंग से सारा का सारा क्लिनिकल ट्रायल्स करते हैं किसी भी ड्रग पे। उसमें क्लिनिकल ट्रायल्स में ये सब चीज़ें होती हैं कि इस दवाई का नई जो दवाई जिसके लिए लाइसेंस लेना है क्या फ़र्क पड़ेगा पेशेंट पे, क्या कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है, तब जाके जो ड्रग्स कंट्रोलिंग अथॉरिटी है उनको लाइसेंस देती है क्लिनिकल ट्रायल्स डेटा के आधार पर। लेकिन अब देखिए जो बड़ी कंपनीज हैं वो तो क्लिनिकल ट्रायल्स कर लेती हैं क्योंकि वैसे काफ़ी खर्चा आता है क्लिनिकल ट्रायल्स पे, लेकिन जो छोटी जेनरिक ड्रग्स की कंपनीज हैं वो आमतौर पे क्लिनिकल ट्रायल्स नहीं कर पाते क्योंकि बहुत खर्चा आता है। तो वो क्या करते हैं, वो बड़ी कंपनीज के क्लिनिकल ट्रायल्स का डेटा ही शो कर देते हैं ड्रग्स कंट्रोलिंग अथॉरिटी को और कहते हैं कि देखिए सेम ही तो दवाई उत्पन्न कर रहे हैं हम, जेनरिक ड्रग्स है ये तो, तो सेम डेटा है। तो अब क्या है कि ये ऐसा प्रोविजन रखते हैं बड़ी कंपनीज कि 20 साल का मान लीजिए पेटेंट का जो पीरियड है, 20 साल का पेटेंट का पीरियड खत्म भी हो गया तो ये 5 से 8 साल तक अपना जो डेटा है क्लिनिकल ट्रायल्स का वो शेयर नहीं करते जेनरिक कंपनीज के साथ में। तो होता क्या है, 20 साल तक तो पेटेंट नहीं मिला, उसके बाद में 5 से 8 साल तक का यानी इन्होंने अपना डेटा सही शेयर नहीं किया क्लिनिकल ट्रायल्स का, तो क्लिनिकल ट्रायल्स अपने हिसाब से कर नहीं सकते जेनरिक ड्रग्स क्योंकि काफ़ी महंगा पड़ता है, तो ये सोचते हैं इंतजार ही कर लेते हैं इससे अच्छा। तो आमतौर पर कई बार तो 28 साल तक कोई नई, सोच के देखिए, नए ड्रग की डिस्कवरी हो गई और बहुत ज़्यादा वो नया ड्रग जो है, नई दवाई जो है वो सहायक सिद्ध हो सकती है डिजीज़ को कम करने के लिए, लेकिन फिर भी 28 साल तक जेनरिक ड्रग्स की जो कंपनीज हैं वो पैदा नहीं कर सकती, मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकती उस ड्रग्स की। तो ये अपने आप में एक बड़ा इशू है डेटा एक्सक्लूसिविटी का। उसके बाद में आर्टिकल कहता है कि जापान भी अब वही सब कर रहा है जैसे यूएस प्रेशराइज करता है डेवलपिंग कंट्रीज को, जैसे इंडिया को। यूएस बार बार एक रिपोर्ट जारी करता है, स्पेशल 301 रिपोर्ट। इसमें यूएसए उन कंट्रीज का नाम लेता है जहां पे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की जो वर्किंग है वो अच्छे से इंश्योर नहीं होती, और यूएस बार बार आरोप लगाता है कुछ कंट्रीज जैसे इंडिया पे कि यहाँ पे आप आईपीआर को बार बार वायलेट करते हो। अब वही भूमिका जापान निभा रहा है यूएस की तर्ज पर।
आगे फिर ये केस स्टडी भी देते हैं। जापान RCEP नेगोशिएशंस में आईपी के लिए इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लॉबिंग इसलिए कर रहा है क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एमएनसी लॉबी है जापान के अंदर में। यानी जापान के अंदर में अभी बहुत सारी जो ड्रग मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं जो जापान की गवर्नमेंट से इस बात की बार बार गुहार लगा रहे हैं कि आप एक अच्छा एग्रीमेंट साइन कीजिए RCEP में। जैसे उदाहरण के तौर पर एक कंपनी है जापान में, बहुत बड़ी कंपनी है ओटुस्का। ओटसुका जो ये कंपनी है इन्होंने एक अभी ड्रग मैन्युफैक्चर किया, टीबी की जो हाई रेसिस्टेंस जो टीबी होता है इसके क्योर के लिए एक जो ड्रग इन्होंने ड्रग्स की डिस्कवरी करी जो कि काफ़ी सहायक सिद्ध हो सकता है हमारे देश में टीबी को ठीक करने के लिए। लेकिन अब सोच के देखिए, अगर डाटा एक्सक्लूसिविटी का जो प्रोविजन है एप्लीकेबल होता है तो देखिए कितने साल लग जाएंगे तब जाके ये जो ओटुस्का जो कंपनी है इन्होंने अपना एक ड्रग बनाया है टीबी के लिए, तब जाके जेनरिक जो कंपनीज हैं अपना ड्रग बना सकेंगी। तब तक बहुत महंगा जो ड्रग है वो खरीदना पड़ेगा हमारे देश के अंदर में गरीब लोगों को, और वो इस ड्रग को, इस दवाई को अफोर्ड नहीं कर सकेंगे। उसके अलावा जो एक और इंपॉर्टेंट इशू है वो है एमएफएन का, most favoured nation. Most favoured nation में क्या होता है? मोस्ट फेवर्ड नेशन में ऐसा नहीं है कोई कोई स्पेशल स्टेटस दिया जाता है। मोस्ट फेवर्ड नेशन का मतलब ये होता है कि मान लीजिए इंडिया ने साइन करके रखा है मोस्ट फेवर्ड नेशन का जो दर्जा दे रखा है, पाकिस्तान को भी दे रखा है और यूएस को भी दे रखा है। तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि आप जो रियायतें यूएस को दे रहे हो, अगर आपने दोनों देशों का एमएफएन का स्टेटस देकर रखा है तो आप जो रियायतें यूएस को दे रहे हो वही रियायतें आपको पाकिस्तान को भी देनी पड़ेगी। इसका मतलब ये होता है मोस्ट फेवर्ड नेशन, यानी आप दोनों दो देशों के बीच में जिनके साथ में आपने एमएफएन साइन करके रखा है उन दो देशों के बीच में आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते। अगर आप एक देश को कोई कोई दे रहे हो कंसेशन तो दूसरे देश को भी आपको वो कंसेशन देनी पड़ेगी। तो अब आर्टिकल वही कहता है, आर्टिकल कहते हैं कि RCEP में आपने अच्छी रियायतें अगर दे दी जापान को तो फिर यूएस की कंपनीज हैं वो भी उसी तरह की रियायतें मांगी, मांगने लगेंगे, क्योंकि उनको तो हमने एमएफएन का स्टेटस दे के रखा है। यूएस को अगर आप रियायतें देते हो तो आपके इंटरेस्ट बहुत ज्यादा खतरे में पड़ जाएंगे। फिर वे फॉरवर्ड में आता है कि इंडिया को यूएस के स्टाइल का जो जापान का प्रेशर है उसको रेसिस्ट करना चाहिए। आमतौर पे जो ये जेनरिक ड्रग्स के जो भी इश्यूज हैं, आईपीआर से रिलेटेड जो भी इश्यूज हैं, इंडिया की लीडरशिप इसमें रही है। इंडिया ने हमेशा डेवलपिंग कंट्रीज के इंटरेस्ट को आगे उठाया है। अभी भी चाहिए कि इंडिया ना सिर्फ खुद भी इसका विरोध करे बल्कि दूसरे जो कंट्रीज हैं उनको भी साथ लेके चले और उनको भी एंकरेज करे। आप इस तरह का जो प्रेशर डेवलप्ड कंट्रीज के द्वारा लगाया जा रहा है उसको रेसिस्ट किया जाए। और जापान को भी एक बात समझने की आवश्यकता है, काफ़ी ज़्यादा इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं जापान के ऊपर में भी, उनको भी ये इंश्योर करना चाहिए अपनी जो उनकी हेल्थ केयर कमिटमेंट्स हैं या फिर सस्टेनेबल डेवलपमेंट में जो उन्होंने कमिटमेंट करके रखी है, उनको जापान को डेवलपिंग कंट्रीज को भी सपोर्ट करना चाहिए इस पूरे रीजन में, ताकि वो भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट ला सकें, सस्ती दवाइयां अपने देश में गरीब लोगों को प्रोवाइड करवा सकें। अब देखिए ये पूरा का पूरा जो आर्टिकल हमने डिस्कस किया RCEP के नेगोशिएशंस के ऊपर में, तो ये लीक्ड प्रोविजंस थे। तो अभी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का कोई फायदा अभी है नहीं ज़्यादा, एक बार आप पूरा नेगोशिएशंस हो जाने दीजिए, देखते हैं कि क्या कुछ निकल के आता है RCEP नेगोशिएशंस के बाद में, फिर जाके उस पर क्वेश्चंस हम अटेम्प्ट करें। अगला आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट है, क्या हमारे देश के अंदर में हेल्थ सर्विसेज को प्राइवेटाइज कर देना चाहिए? तो हर तरह के व्यू पॉइंट डिस्कस हो रहे हैं यहाँ पे।
लेफ्ट का व्यू पॉइंट प्रेजेंट करेंगे अमित सेन गुप्ता, राइट का व्यू पॉइंट प्रेजेंट करेंगे मनोज झालानी और सेंटर की तरफ से बोलेंगे के श्रीनाथ रेड्डी। पहले हम लेफ्ट का व्यू पॉइंट डिस्कस करते हैं। कंटेक्स्ट क्या है? नीति आयोग ने एक डॉक्यूमेंट शेयर किया स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ में। अभी आपको पता है कि जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं उसमें सिर्फ सरकार सर्विस प्रोवाइड करती है, प्राइवेट जो स्टेक होल्डर्स हैं उनका कोई रोल नहीं है। लेकिन अब नीति आयोग ने जो डॉक्यूमेंट शेयर किया उसमें कहा गया है कि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स के अंदर में, जैसे उदाहरण के तौर पे आपको बताता हूं, ये डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, इसके अंदर में थोड़ी सी जो जगह है वो प्राइवेट जो सेक्टर के लोग हैं उनको दे दी जाए और जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हैं जैसे लंग से रिलेटेड जो डिजीज हैं या फिर कैंसर से रिलेटेड जो डिजीज हैं वो जो प्राइवेट स्टेक होल्डर्स हैं वो इन डिजीज का क्योर करें, इन डिजीज का इलाज करें और वो अपनी मर्जी से पैसा मांग सकते हैं लोगों से। यानी कुछ जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हैं वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स के अंदर में वो आउटसोर्स करने की बात हुई है प्राइवेट कंपनीज को, एक एक्सेप्शन के साथ में। अब गवर्नमेंट ने काफ़ी सारी स्कीम्स चला के रखी हैं जैसे राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना, जो लोग एलिजिबल हैं इन स्कीम्स का लाभ उठाने के लिए उनको जो प्राइवेट स्टेक होल्डर हैं जो जिनको ये आउटसोर्स की जाएंगी ये सर्विसेज वो कम पैसे लेंगे उन एलिजिबल लोगों से और सरकार उन प्राइवेट कंपनीज को कम जो पैसा उनका नुकसान हो रहा है क्योंकि वो कम पैसों में स्कीम्स का जो लाभ दे रहे हैं गरीब लोगों को, तो सरकार उनको पैसा देगी, कंपनसेट करेगी उनको एस्क्रो अकाउंट से। एस्क्रो अकाउंट क्या होता है? एस्क्रो अकाउंट ये होता है, काफी बार देखिए डिले हो, हो जाता है बहुत ज्यादा, तो प्राइवेट जो कंपनीज है वो इंटरेस्टेड नहीं होती, वो कहते हैं कि गवर्नमेंट पैसा तो हमें बहुत टाइम बाद देती है। तो एस्क्रो अकाउंट ये होता है थर्ड पार्टी अकाउंट होता है, यानी दो जो ट्रांजैक्टिंग कंपनीज हैं उनके उनके बीच में ट्रांजैक्शंस को मेंटेन रखने के लिए एक पहले से एस्क्रो अकाउंट दे दिया जाता है कि आपको जब पैसे की जरूरत पड़ेगी, जब एलिजिबल होगे तो आप इस अकाउंट से पैसा अपना निकलवा सकते हो। उसके अलावा नीति आयोग ने उस अपने डॉक्यूमेंट में यह भी कहा कि जो प्राइवेट कंपनीज होंगी जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स के अंदर में जिनको थोड़ी सी जगह दी जाएगी और नॉन कम्युनिकेबल डिजीज का वो इलाज करेंगी, वो सारी पब्लिक फैसिलिटीज को अवेल करवा सकती हैं, कर सकती हैं, जैसे एम्बुलेंस हो गया, मुर्दा घर हो गया, ब्लड बैंक हो गया, इन सभी सर्विसेज का लाभ भी वो प्राइवेट कंपनीज उठा सकती हैं। इसके अलावा उन प्राइवेट कंपनीज को आज़ादी भी होगी कि वो पर्टिकुलर स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का चुनाव कर सकते हैं। तो इसमें भी काफ़ी धांधलेबाजी हो सकती है। जैसे अगर मान लीजिए प्राइवेट कंपनी को लगता है कि इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट और स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट में पर कैपिटा इनकम काफ़ी ज़्यादा है, लोगों के पास में पैसा है, वो दे सकते हैं, तो वो जानबूझ के उसी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का चुनाव करेंगे, वहां पे अपनी सर्विस प्रोवाइड करने के लिए ललायित होंगे। अब इस पूरी जो नीति आयोग ने डॉक्यूमेंट शेयर किया तो इस बात का विरोध कर रहे हैं लेफ्टिस्ट व्यू। ये कहते हैं कि सिर्फ हमारे देश में 12-13% ऐसे लोग हैं जो सरकार के द्वारा जो स्कीम्स प्रोवाइड की जा रही हैं उनका लाभ उठा रहे हैं, जो एलिजिबल हैं उन स्कीम्स को लाभ उठाने के लिए। बाकी बचे हुए 88-87% लोग तो लोगों के पास में कोई स्कीम नहीं है, तो उनको तो इतना सारा खर्चा करना पड़ेगा अगर वो उनको कोई नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हो जाता है तो। पहले तो उनकी जो आस होती थी वो सरकार पे होती थी कि सरकार उनको सर्विसेज प्रोवाइड करेगी उचित दामों पे, लेकिन अब तो सरकार अगर मान लीजिए ये जो सर्विसेज हैं आउटसोर्स कर देगी तो प्राइवेट कंपनी जो है वो मनमाने पैसे वसूल करेगी उन लोगों से।
दूसरा व्यू पॉइंट ये है कि जिस प्रकार से अब आज़ादी है प्राइवेट कंपनीज को कि वो अपने मन मन मुताबिक वो है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का चुनाव कर सकते हैं, तो होगा क्या इससे, जो डिस्ट्रिक्ट पहले से अच्छे हैं जहां पे पब, जो दूसरे प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, अब सोच के देखिए, अब जो प्राइवेट कंपनीज हैं उन्हीं डिस्ट्रिक्ट्स का चुनाव करेंगे ना जहां पे जिनकी पर कैपिटा इनकम अच्छी है, यानी जो अमीर डिस्ट्रिक्ट्स हैं, अमीर डिस्ट्रिक्ट्स जो होंगे वहां पे तो ऑलरेडी बहुत सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स होंगे, तो फिर फायदा ही क्या इस चीज़ का। तो गैप जो है अमीर और गरीब डिस्ट्रिक्ट्स के बीच में सर्विसेज का और ज़्यादा बढ़ेगा। कोई भी दो अच्छे डॉक्टर्स हैं वो जाना नहीं चाहेंगे गरीब डिस्ट्रिक्ट्स में, तो इस बात पे भी सरकार को ध्यान देना होगा। तीसरा पॉइंट ये है कि जो आज प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर में अनएथिकल प्रैक्टिसेस अपनाई जाती हैं, वही अनएथिकल प्रैक्टिसेस अब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में भी अपनाई जाने लगेगी। इस बात की क्या गारंटी है? चौथा पॉइंट है, इस बात की क्या गारंटी है कि आगे जाके जो प्राइवेट कंपनीज हैं वो अपनी फीस को बढ़ाएंगे नहीं। अब एक बार उन्होंने सही से सर्विसेज प्रोवाइड करने लगी, शुरुआत में तो उन्होंने कम पैसे मांगे सरकार से, लेकिन आगे जाके मान लीजिए वो ज़्यादा पैसे मांगने लगे, ज़्यादा रीइंबर्समेंट मांगने लगे, तो सरकार क्या करेगी फिर? तो ये सारे पॉइंट्स हैं, इस बात को ध्यान में रखना होगा। और ऐसा नहीं है कि जहां भी प्राइवेट सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं वो गलत हैं। प्राइवेट सर्विसेज में दिक्कत क्या आती है? एक तो स्टाफ की दिक्कत आती है, दूसरा इन्वेस्टमेंट की दिक्कत आती है। अगर सरकार को पैसे ही देने हैं तो प्राइवेट कंपनीज को पैसा देने से क्या फायदा, खुद ही इन्वेस्टमेंट कर दे। अब बहुत सारे सक्सेसफुल स्टोरीज भी हैं, ये कंट्रीज देख लीजिए आप, UK, France, Cuba, Thailand, Sri Lanka, यहां तो पब्लिक सर्विसेज ने बहुत अच्छा काम किया है। तो आपको जरूरत नहीं है कि आप आउटसोर्स करो ये सर्विसेज। दो तीन दिन पहले एक रेलवे का आर्टिकल हमने डिस्कस किया था, आपको याद होगा, फ्रांस में फिर से मांग होने लगी है जो कैटरिंग सर्विसेज हैं वो पब्लिक सेक्टर प्रोवाइड करें। तीन चार दिन पहले हमने ये बात डिस्कस करी थी। तो ये तो कोई गारंटी नहीं है कि प्राइवेट जो कंपनीज हैं वो अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। बाद में ये वे फॉरवर्ड में यही बात कहती हैं कि सरकार अपनी जिम्मेदारी से भाग रही है। सरकार इस प्रकार से जो पब्लिक सर्विसेज है उनकी जिम्मेदारी फॉर प्रॉफिट कंपनीज को नहीं सौंप सकती। फॉर प्रॉफिट कंपनी का तो मकसद एकमात्र यही होता है कि पैसा कमाना ज़्यादा से ज़्यादा, और हेल्थ जो मेनली ये सब्जेक्ट जो है वो स्टेट डोमेन में आता है, तो मेनली तो स्टेट को भी सवाल उठाना चाहिए कि नीति आयोग को कि वो आप कैसे इस प्रकार का डॉक्यूमेंट हमारे साथ शेयर कर रहे हो, ये टोटली हमारा डोमेन है और आपको इसमें इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। आगे राइट व्यू पेश कर रहे हैं मनोज झालानी। ये कहते हैं कि ये इन्फर करना नीति आयोग के इस डॉक्यूमेंट से कि सरकार अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को एब्डिकेट कर रही है, छोड़ के भाग रही है, ये इन्फर करना गलत होगा। नेशनल हेल्थ पॉलिसी 2017 सरकार ने जो रिलीज करी उसमें वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव यही है कि strengthening of public health system, और इसके लिए सरकार काफ़ी सारा, सेंट्रल गवर्नमेंट काफ़ी सारी फंडिंग भी दे रही है स्टेट्स को। जैसे एग्जांपल के तौर पे जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं उसको मेडिकल कॉलेजेस में कन्वर्ट करने के लिए पैसे दिए जा रहे हैं, मल्टी स्पेशलिटी केयर के लिए पैसे दिए जा रहे हैं, यूनिवर्सल स्क्रीनिंग के लिए पैसे दिए जा रहे हैं, और सरकार ने ये पैसे बढ़ा भी दिए हैं, पहले 445 करोड़, अब तीस तैंतीस सौ करोड़। तो ये कहना गलत होगा कि जो केंद्र सरकार है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग रही है, लेकिन अभी भी कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं जो हमें एक्नोलेज करने होंगे। इतने सारे एफर्ट्स लगाने के बाद में भी, फंडिंग को बढ़ाने के बाद में भी आज देश की टीयर टू और टीयर थ्री जो सिटीज़ हैं वहाँ पे नॉन कम्युनिकेबल डिजीज जैसे कि कार्डियोलॉजी, पुल्मोनोलॉजी और ऑन्कोलॉजी। कार्डियोलॉजी होता है हार्ट रिलेटेड डिजीज, पुल्मोनोलॉजी होता है लंग्स रिलेटेड डिजीज और ऑन्कोलॉजी कैंसर रिलेटेड डिजीज। ये इन डिजीज के क्योरमेंट के लिए आज हमारे देश के टीयर टू और टीयर थ्री की जो सिटीज़ है वहाँ पे पब्लिक हॉस्पिटल्स छोड़ दीजिए आप, प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वो भी सर्विसेज नहीं है वहाँ पे। तो लोग क्या करते हैं, टीयर वन जो सिटीज़ हैं वहाँ पे भागते हैं, जैसे दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया। तो अब छोटे शहरों से जब लोग जाते हैं बड़े शहरों में, तो बड़े जो शहर है वहाँ पे तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडिंग है। जैसे एग्जांपल के तौर पे एम्स देख लीजिए, एम्स में कितने साल बाद नंबर आता है अगर ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज का इलाज करवाना हो तो। तो सरकार का मेन मकसद गैप फिलिंग है। सरकार चाहती है कि जो टीयर टू और टीयर थ्री जो सिटीज हैं वहां पे कंपलसरी रूप से ये सर्विसेज मिल सकें लोगों को। तो सरकार का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो जनता को ये सर्विसेज ना सिर्फ अफोर्डेबल करवाना है बल्कि एक्सेसिबल भी करवाना है। अब ये तर्क जो दिया जाता है कई बार कि बहुत महंगी पड़ेगी लोगों को, ये बात सच नहीं है। सरकार नेगोशिएट करेगी प्रॉपर ढंग से, प्राइवेट कंपनीज एक लिमिट के बाद में पैसा नहीं वसूल सकते उन लोगों से भी जो एलिजिबल नहीं है सरकार की स्कीम से। तो ये कहना गलत होगा कि प्राइवेट कंपनीज अंधाधुंध पैसा वसूलना स्टार्ट हो जाएगी। क्यों हो जाएंगी भाई? सरकार मॉनिटर करेगी ना उस चीज को। हाँ, लास्ट में हिदायत जरूर देते हैं। ये कहते हैं कि सक्सेस इस पूरे नीति आयोग ने जो डॉक्यूमेंट शेयर किया, सक्सेस इस बात पर डिपेंड करती है कि पीपीपी जो कॉन्ट्रैक्ट हैं, किस प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट साइन किए जाएंगे प्राइवेट कंपनी से जो हेल्थ प्रोवाइडर्स हैं, या फिर कैसे उनकी मॉनिटरिंग होगी। मॉनिटरिंग अच्छे से होनी चाहिए, कॉन्ट्रैक्ट अच्छे से साइन होना चाहिए, तभी जाके सक्सेसफुल ये हो सकते हैं। वे फॉरवर्ड में कहते हैं स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ में अभी तो सिर्फ डॉक्यूमेंट शेयर किया गया है, अब वो उसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं क्या कुछ उसमें लिखा गया है, अपनी सुविधा के अनुसार चेंज भी कर सकते हैं। लेकिन हम सब ओपन होने चाहिए। अगर किसी तरह की अच्छी चीज़ शेयर की जाती है, कोई अच्छी चीज़ है तो उसे हम अपना सकते हैं, ऐसे हमें पैसिमिस्टिक नहीं होना चाहिए। कोई अच्छी चीज़ है, लोगों के फायदे की चीज़ है तो उसे जरूर आवश्यक रूप से अपनाएं। आगे सेंट्रिस्ट व्यू पॉइंट है। सेंट्रिस्ट व्यू पॉइंट में श्रीनाथ रेड्डी कहते हैं कि मेनली फाइव प्रीमिसेस हैं जिसके आधार पर नीति आयोग अपने डॉक्यूमेंट को सपोर्ट कर रहा है। पहला पॉइंट ये है कि आज जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं हमारे देश के अंदर में वो सक्षम नहीं है good quality second health care provide कर पाने में, कुछ एलिमेंट्स टर्सरी हेल्थ केयर को प्रोवाइड कर पाने में। इसलिए ओवर क्राउडिंग जो है बहुत ज़्यादा है। जैसा हमने अभी डिस्कस किया कि लोग जाते हैं एम्स जैसे संस्थानों में इलाज करवाने के लिए, लेकिन बहुत डिले होता है उनके इलाज होने में। दूसरा व्यू पॉइंट यह है कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से जो लोग पीड़ित हैं आज उन लोगों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। तीसरा प्रीमिसेस यह है कि गवर्नमेंट रन हॉस्पिटल जो है वो unable to provide the health care है, सेम ही है ये पॉइंट। तो चौथा जो पॉइंट वो है कि इंसेंटिवाइज्ड प्राइवेट सेक्टर की हेल्प ली जा सकती है ताकि इस गैप को फुलफिल किया जा सके, भरा जा सके। पांचवा प्रीमिसेस नीति आयोग का ये है, वो सोचते हैं कि ये जो ड्यूल सर्विसेज को शेयर करने का सिस्टम है, यानी एक ही हॉस्पिटल में प्राइवेट सर्विसेज प्रोवाइडर भी हों और पब्लिक सर्विस प्रोवाइडर भी हों, तो ये सिस्टम काम कर सकता है, नीति आयोग ऐसा सोचता है। अब फिर ये कहते हैं कि तीन जो ऊपर के प्रेमिसेस हैं वो तो बिल्कुल सच है, अनकंटेस्टेड है कि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स को ग्रेडेशन की आवश्यकता है, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज में लोगों की संख्या बढ़ रही है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स अनेबल हैं, इनमें तो कोई डाउट नहीं है। नीचे के तो जो पॉइंट्स हैं इन पे डाउट है, क्या वास्तव में प्राइवेट सेक्टर गैप को फुलफिल कर सकता है, क्या वास्तव में जो नीति आयोग ने प्रपोजल दिया है कि हॉस्पिटल्स को, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स को डिवाइड किया जाए प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर्स के बीच में और गवर्नमेंट सर्विस प्रोवाइडर्स के बीच में, क्या ये सिस्टम काम करेगा? तो उस पर ही आगे बात करते हैं। ये कहते हैं कि देखिए जो पीपीपी के जो प्रोपोनेंट्स हैं वो तो कहेंगे कि प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर्स को अभी अच्छे से सर्विसेज प्रोवाइड करने में सक्षम है और पब्लिक सर्विस प्रोवाइडर्स को यानी सरकार को बहुत टाइम लगेगा, बहुत रिसोर्सेज डिवोट करने पड़ेंगे, मैनेजमेंट की स्किल्स की आवश्यकता पड़ेगी, तब जाके वो प्राइवेट सेक्टर के करीब आ सकेंगे और इस चीज़ में बहुत टाइम लग जाएगा। लेकिन अभी अर्जेंट आवश्यकता है कि जो लोग गुजर रहे हैं नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से, जो पीड़ित हैं, उनको इलाज उपलब्ध करवाया जाए। फिर ये कहते हैं कि दो क्वेश्चंस यहाँ पे उठते हैं। एक क्वेश्चन, जितना पैसा सरकार देगी, सेम ही हमने पहले भी क्वेश्चन उठाया था प्राइवेट कंपनीज को, क्या उतना पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने में नहीं यूज किया जा सकता? उसके अलावा दूसरा जो पॉइंट ये कहते हैं, आमतौर पे पीपीपी में प्राइवेट जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनकी हेल्प वहां ली जाती है, पब्लिक सर्विस प्रोवाइडर्स जो हैं उनकी सर्विसेज को बूस्ट करने के लिए, सप्लीमेंट करने के लिए, ना कि उनको रिप्लेस करने के लिए। अच्छा तो ये होता कि मान लीजिए जो सरकार जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है उन्हीं को स्ट्रेंथन करने के लिए, कैपेसिटी बिल्ड करने के लिए प्राइवेट सेक्टर कुछ करता, लेकिन यहाँ पे तो प्राइवेट सेक्टर है, सरकार के द्वारा जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है उनको रिप्लेस ही किया जा रहा है, एक प्रॉपर डिवाइड किया जा रहा है, एक हॉस्पिटल के अंदर में प्रॉपर डिवीजन होगा कि ये सेक्टर प्राइवेट सेक्टर का, ये सेक्टर होगा पब्लिक सेक्टर का, समझ गए। लेकिन फिर भी अगर सरकार चाहती है तो कॉस्ट, क्वालिटी और उसके बाद में अफोर्डेबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी, इन चीज़ों की तरफ जो बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा। कॉस्ट, क्वालिटी, अफोर्डेबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी, चार वर्ड्स हैं, आंसर में जरूर लिखिएगा। आगे ये गैप्स की बात करते हैं, कुछ गैप्स और भी हैं। जैसे एक प्रोविजन तो सरकार ने ये रखा कि प्राइवेट कंपनीज हैं उनको क्या करना होगा, जो लोग स्कीम्स के लिए एलिजिबल हैं, सरकार ने जो स्कीम चलाई है जैसे राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना, उनको कम पैसों में सर्विसेज देनी होंगी और बाकियों को वो अपने जो भी लिमिट है उसके अनुसार बाकियों से पैसा वसूल सकते हैं। ये कहते हैं कि देखिए ऐसा कोई लिमिटेशन तो सरकार ने अभी रखा नहीं है, तो अभी ऐसा प्राइवेट कंपनीज क्या होंगी, प्राइवेट कंपनीज को यूं लगेगा कि जो अगर स्कीम्स में जो लोग एलिजिबल हैं उनके लिए उनका इलाज हम करेंगे तो पैसा थोड़ा देर में मिलेगा, हालांकि एस्क्रो अकाउंट का प्रोविजन है फिर भी देर में मिलेगा, थोड़ा तो देर लगेगा ना, लेकिन उनका जो बाकी लोगों का अगर हम उनका इलाज करेंगे तो पैसा तुरंत की तुरंत मिलेगा और ज़्यादा भी वसूल सकते हैं, सरकार की मॉनिटरिंग नहीं होगी उस चीज़ पे। तो फिर कहने का मतलब यह है कि ऐसा प्रोविजन होना चाहिए कि बेड्स का रिजर्वेशन होना चाहिए, जो लोग स्कीम्स के लिए एलिजिबल हैं उनके लिए कुछ मिनिमम संख्या में कुछ बेड्स रिजर्व होने चाहिए हमेशा। अगला गैप पॉइंट ये रेज करते हैं, ये कहते हैं कि देखिए 30 साल तक सरकार कहती है कि 30 साल तक हम किसी प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर के साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। मान लीजिए अब किसी प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर ने बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर लगा दिया डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के अंदर में, बड़ी-बड़ी मशीनें खरीद ली, लेकिन एक साल के बाद में ही सरकार को रियलाइज हो गया कि जो ये प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर हैं ठीक से काम नहीं कर रहा है, अपनी सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड नहीं कर रहा है अच्छे से। पहले 30 साल का कॉन्ट्रैक्ट किया था लेकिन एक साल बाद ही रियलाइज हो गया। अब फिर क्या, कैसे इस बात का समाधान निकालेंगे, क्योंकि प्राइवेट जो सर्विस प्रोवाइडर है उसने तो बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर, बड़ी-बड़ी मशीनें खरीद ली हैं, तो इस पर भी सरकार को ध्यान देना होगा। फिर लास्ट में यही कहते हैं कि बाकी जो सर्विसेज हैं जिसको सरकार कह रही है कि जो प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर हैं उसको शेयर कर सकते हैं, जैसे मुर्दा घर, ब्लड बैंक या दूसरी जो सर्विसेज हैं, कैसे वो शेयर कर सकते हैं। ऑलरेडी उन सर्विसेज की भारी कमी होती है, खून की तो ऑलरेडी भारी कमी होती है। आप कह रहे हो कि जो प्राइवेट सर्विस प्रोवाइडर हैं वो भी ब्लड बैंक का लाभ उठा सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन भी काफ़ी तरह की दिक्कतें आएंगी। तो लास्ट में एक ही बात बोलते हैं कि ये जो डॉक्यूमेंट है, पहले तो सरकार कुछ जो खामियां हैं उसको रेक्टिफाई करें, बाद में जो भी डिसीजन सरकार ले वो यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज का जो एसेंस है वो एसेंस नहीं मरना चाहिए। सर्विस अफोर्डेबल हो, एक्सेसिबल हो, ना सिर्फ उन लोगों के लिए जो स्कीम्स के लिए एलिजिबल है बल्कि बाकी लोगों के लिए भी। सरकार को ये जरूर इंश्योर करना होगा। किस प्रकार का क्वेश्चन आ सकता है इस टॉपिक पे? इस टॉपिक पे क्वेश्चन देखिए सीधा-सीधा भी आ सकता है, क्योंकि करंट अफेयर पे यूपीएससी काफ़ी ज़्यादा फोकस करती है। तो इस प्रकार से इस डॉक्यूमेंट का रेफरेंस लेते हुए यूपीएससी यूं पूछ सकती है, critically analyse the NITI Aayog recent plan to effectively privatise the district hospitals in tier 1 and tier 2 towns. पहले आप बताओगे कि क्या-क्या प्रोविजंस हैं नीति आयोग के इस डॉक्यूमेंट के, बाद में उसके मेरिट्स बताओगे, डीमेरिट्स बताओगे, फिर आप कंक्लूजन में लिखोगे कि जैसे अभी सेंट्रिस्ट अप्रोच वाले पर्सन ने कहा कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के अंदर ही सब कुछ होना चाहिए, तो इस तरह का कंक्लूजन भी आप लिख सकते हो। अगला आर्टिकल DNA profiling से रिलेटेड है। लॉ कमीशन ने DNA profiling के ऊपर में एक बिल तैयार किया है। आपको पता है सभी इंसानों का जो डीएनए होता है वो अलग-अलग होता है, तो इस चीज़ को यूज किया जा सकता है डिफरेंट इंडिविजुअल्स को रिकॉग्नाइज करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए। मान लीजिए कोई अपराधी है, पहले सरकार ने एक बिल पेश किया था इससे रिलेटेड पार्लियामेंट में, सरकार का मकसद क्या था, मान लीजिए जो भी अंडर ट्रायल्स हैं या फिर जिन, जो जिनको सजा हो चुकी है तो उनके डेटा को सरकार इकट्ठा करेगी ताकि भविष्य में कोई भी क्राइम होता है तो उनके डीएनए से मैच किया जा सके, जो भी डीएनए मिलता है फोरेंसिक जो वहां पे इन्वेस्टिगेशन होती है वहां पे, तो अपराधी का पता लग सकता है। इवन डिजास्टर्स में भी विक्टिम्स को रिकॉग्नाइज करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए डीएनए का यूज हो सकता है। तो पहले तो पार्लियामेंट में बिल आया था, लेकिन काफी कंसर्न्स उस समय रेज किए गए थे, जैसे अगर वो डेटा चोरी हो जाता है तो प्राइवेसी हर्ट हो जाएगी बहुत ज़्यादा, और भी काफ़ी सारे कंसर्न्स थे। मान लीजिए अंडर ट्रायल्स हैं, उनका डेटा सरकार ने कलेक्ट कर लिया, डीएनए का डेटा है, बाद में लेकिन वो बाइज्जत बरी हो गए, तो क्या सरकार उस डेटा को अच्छे से रिमूव करेगी? तो एक बार उनके धब्बा लग जाएगा, करेक्टर पे धब्बा लग जाएगा, तो बाद में ताउम्र उन्हें इस बात का गम रहेगा कि मेरा जो डेटा है वो सरकार के पास में है, क्योंकि मैं एक प्रकार से मुझ पर किसी समय पे आरोप लगे थे। तो अब बाद में ये जो बिल था वो लॉ कमीशन के पास भेज दिया गया था। लॉ कमीशन ने फिर से एक बिल तैयार किया है, the DNA based technology use and regulation bill 2017। इसमें इन्होंने काफी सारी बातें कही हैं। इनमें सबसे पहले तो इस बिल में ये कहते हैं, जो अभी लॉ कमीशन ने तैयार किया है, कि इस बिल का मकसद सिर्फ एक ही होना चाहिए कि पर्सन्स को आइडेंटिफाई करना, ना कि कोई दूसरी तरह की इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट करना।
और इन्होंने जो ये बिल तैयार किया है ये सारी सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की जो पास्ट की जजमेंट्स हैं या फिर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस हैं उन सबको कंसिडर करके ये बिल बनाया है लॉ कमीशन ने। और फिर ये लास्ट में बोल भी देते हैं कि एक सेफगार्ड के तौर पे कि अभी तो प्राइवेसी की जो डिबेट है वो चल रही है, देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन आएगा। लेकिन फिर वही बातें अपने कुछ फीचर्स बताता है ये आर्टिकल। ये कहता है कि लॉ कमीशन ने कहा है कि सिर्फ पर्सन्स को आइडेंटिफाई करने के लिए, जैसा हमने अभी डिस्कस किया। उसके बाद में कहते हैं कि स्टैचुरी DNA profiling बोर्ड बनाया जाए कई जगह पे, और वो डिसाइड करेगा जो ये स्टैचुरी DNA profiling बोर्ड है कि क्या जो डीएनए लेबोरेटरीज हैं जहां पे डीएनए कलेक्ट किया जाएगा वहां पे क्या प्रोसीजर्स अपनाए जाएंगे, क्या क्वालिटी क्या होगी, क्या स्टैंडर्ड्स अपनाए जाएंगे, वो सब कुछ डिसाइड करेगा एक स्टैचुरी पार्लियामेंट के एक्ट से एक DNA profiling बोर्ड जो बनाया जाएगा। इसके अलावा जो है डीएनए जो डेटा बैंक्स बनाए जाएंगे, डीएनए के जो डेटा बैंक्स हैं वो सारे जो भी डेटा सरकार कलेक्ट करेगी डीएनए से रिलेटेड, वो डेटा बैंक्स उस डेटा को सिक्योर रूप से करेंगे और पूरी सुरक्षा उसकी करेंगे ताकि वो चोरी ना हो सके। डेटा बैंक्स की ये भी जिम्मेदारी होगी कि वो प्रॉपर ढंग से कई सारे जो इंडेक्स को मेंटेन करे, जैसे crime scene index, suspect index, offenders index, इस तरह का डेटा को मेंटेन करने की जिम्मेदारी भी डेटा बैंक्स की रहेगी, डीएनए बैंक्स की रहेगी। डीएनए एक्सपर्ट्स होंगे जो इस पूरी प्रोसेस में उनको गवर्नमेंट के साइंटिफिक एक्सपर्ट्स के तौर पे जाना जाएगा। अगर ये कोई भी डेटा मान लीजिए शेयर होता है किसी दूसरे विदेशी गवर्नमेंट के साथ में या फिर दूसरी गवर्नमेंट एजेंसीज के साथ में, तो सरकार को यह भी इंश्योर करना पड़ेगा कि जिनके साथ में वो डेटा शेयर कर रहे हैं वो भी किसी गलत काम के लिए उस डेटा को इस्तेमाल ना करें। उनका मकसद भी सिर्फ एक ही होना चाहिए, क्या जो इस बिल का मकसद है, पर्सन्स को आइडेंटिफाई करना। इसके अलावा कोई भी मिसयूज वो दूसरे गवर्नमेंट्स या फिर जो दूसरी गवर्नमेंट एजेंसीज हैं वो मिसयूज ना करें। कोई भी वायलेंस होता है तो उसके लिए प्रॉपर तीन साल की सजा का प्रावधान रखा गया है और दो लाख तक का फाइन रखा गया है। तो फिर बाद में एक जो लास्ट में एक और भी फीचर बताते हैं कि जो अंडर ट्रायल्स हैं वो अगर उनको लगता है कि उनके डीएनए की जांच किसी प्रकार से अच्छे ढंग से नहीं हुई है, कोई कंटामिनेशन हुआ है उनके डीएनए सैंपल में, तो फिर से वो एक बार डिमांड कर सकते हैं कि मेरे डीएनए की जांच फिर से हो। इस प्रकार का प्रोविजन भी है। तो क्वेश्चन किस प्रकार से आएगा, पेपर टू में क्वेश्चन आ सकता है इसका, पेपर थ्री में भी वैसे आ सकता है। अब देखिए आपको सैलिएंट फीचर्स डिस्कस करने हैं जो लॉ कमीशन ने ड्राफ्ट बिल तैयार किया है, the DNA based technology use and regulation bill 2017 का। यहाँ पे मैंने सैलिएंट फीचर्स को डिस्कस करने के लिए कहा है। वैसे मैं यहाँ पे क्रिटिकली एनालाइज भी लिख सकता था, लेकिन फिर कुछ लोग कहेंगे कि नेगेटिव पॉइंट्स तो दिए नहीं गए हैं आर्टिकल के अंदर में। लेकिन देखिए, मतलब मेरा मकसद यह कि आपकी कैपेबिलिटी को इंपावर करना, इन्हेंस करना, ताकि आप सिर्फ आर्टिकल्स पर डिपेंड मत करो। कोई भी आपको अगर किसी भी क्वेश्चन के बारे में तीन चार भी पॉइंट आपको पता है तो आप बहुत सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लो अच्छे से। सिर्फ अच्छे से नहीं, मतलब सिर्फ अटेम्प्ट नहीं करना, अच्छे से अटेम्प्ट करना है। अब जैसे ये बिल है, इस बिल के काफी सारे नेगेटिव पॉइंट्स आप लिख सकते हो। आप कह सकते हो कि प्रोविजन तो देखिए आधार कार्ड के लिए भी है, लेकिन वहां पर भी डेटा का बहुत ज्यादा चोरी होता है, प्राइवेसी का इशू हो गया। यानी एक एक पॉइंट जो है सैलिएंट फीचर है, उसके रिगार्डिंग में आप एक एक नेगेटिव पॉइंट अपने आप से लिख सकते हो। इतनी तो मेच्योरिटी हमारे अंदर आई जाती है, डेली इतने इतने आर्टिकल्स डिस्कस करते हैं। तो वैसे तो आप, आप क्वेश्चन में तो यही है, डिस्कस सैलिएंट फीचर्स हैं, जो लिखना चाहें क्रिटिकली एनालाइज भी लिख सकते हैं कि उसके नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट्स भी लिख सकते हो आंसर में।
अगला क्वेश्चन एथिक्स से रिलेटेड है। क्वेश्चन ये है कि कुछ लोगों को ये लगता है कि जो वैल्यूज़ हैं वो टाइम और सिचुएशन के हिसाब से चेंज होती रहती हैं, जबकि कुछ लोगों को ये लगता है कि जो वैल्यूज़ हैं वो एटर्नल हैं और यूनिवर्सल हैं। तो आपको क्या लगता है, आपकी क्या परसेप्शन है इस बारे में? जस्टिफिकेशन के साथ आपको ये आंसर देना है। Only I A S dot com पर आप जाके अपना आंसर दे सकते हो। तो आज के डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.